हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 1.1 का क्वेश्चन नंबर 14 देखते हैं क्या है। Let L be the set of all lines in X Y plane. कोई एक्स वाई प्लेन है इस तरीके से, ये मान लो एक्स है हमारा, ये वाई है। इसके अंदर क्या कह रखा है, एक सेट है ऑल लाइंस का, जितनी भी लाइन इसमें खींची जा सकती है उसका क्या है, एक सेट दे रखा है। Is defined as R is equal to L one L two. L one और एल टू दो लाइंस के बीच में रिलेशन दे रखा है कि L one is parallel to L two, कि एल वन लाइन जो है एल टू के पैरेलल है। तो यहां पे मान लो मैंने एक लाइन ये खींच दी, ये है एल वन, एक लाइन ये बना दी मैंने, ये है एल टू, दोनों पैरेलल दे रखी हैं, ठीक है। So that R is an equivalence, तो ये रिलेशन हमारा क्या है, इक्विवेलेंस है, ये देखना है हमें। तो देखते हैं भाई कैसे करेंगे। रिलेशन के अंदर हमें क्या दे रखा है, L one L two such that L one parallel to L two. इसको शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया, नहीं तो ऐसे भी ऐसे लिख सकते हो वर्ड की फॉर्म में। तो हमारे पास यहां पे क्या बन जाएंगे पेयर, देखो एक सेट मान लिया ए, इसके अंदर एल वन और एल टू है, तो क्रॉस प्रोडक्ट हम सिमिलर ऐसे ही सेट के साथ कर देंगे एल वन एल टू के साथ। तो पेयर क्या बन जाएंगे रिलेशन में, एल वन एल वन का रिलेशन बन गया, एल वन एल टू का रिलेशन बन गया, एल टू एल वन का बन गया और एल टू एल टू का। ये हो गई हमारी सेट की क्रॉस प्रोडक्ट। अब इसको देखो यहां पे सबसे पहले L one L one L two L two present है, तो यहां पे लिखेंगे L one L one L two L two belongs to relation, ठीक है। सो दिस इज रिफ्लेक्सिव, तो ये क्या हो गया हमारा, रिफ्लेक्सिव हो गया। सेकंड पे चलते हैं भाई, एल वन एल टू और इसका उल्टा एल टू एल वन दोनों प्रेजेंट है, तो ये हो गया हमारा सिमेट्रिक भी, L one L two and L two L one belongs to relation, so this is symmetric. ये भी क्लियर हो गया सर, आसान था ये भी। थर्ड वाले पे चलते हैं। थर्ड वाला क्या होता है, ट्रांजिटिव। ट्रांजिटिव के लिए क्या कंडीशन होनी चाहिए बच्चों, ए कोमा बी अगर बिलोंग्स टू आर है, B comma C belongs to R है, तो ए और सी भी क्या होंगे, बिलोंग्स टू आर होंगे। इसके लिए हमारे पास यहां पे तो दो ही लाइन दे रखी थी, हमें तीन लाइन लेनी पड़ेंगी। एज्यूम करेंगे एक डॉटेड फॉर्म से, ये मान लो एक हमारे पास क्या है, एल थ्री लाइन। अब यहां पे देखो बच्चों क्या होगा, एल वन और एल टू दोनों पैरेलल हैं, क्योंकि रिलेशन में पैरेलल पूछा हुआ है हम इसे। एल वन और एल टू पैरेलल है तो बिलोंग्स टू आर हो गया। अब ये एक पैरेलल लाइन हमने एज्यूम की है, तो एल टू और एल थ्री भी पैरेलल होंगी। एल टू एल थ्री ये भी क्या हो जाएंगी, रिलेशन से बिलोंग करेंगी, क्योंकि ये हमारी क्या है, पैरेलल है। तो एल वन और एल थ्री भी क्या हो जाएंगी बच्चों, पैरेलल। तो बस एल वन और एल थ्री भी क्या हो जाएंगी हमारी, बिलोंग्स टू रिलेशन। अब इस वाले केस में हमें यहां एलिमेंट से चेक नहीं करना, हमें बस कंडीशन देखनी है कि अगर ये लाइन इसके पैरेलल है और ये इस डॉटेड लाइन के पैरेलल है, तो पहली वाली और लास्ट वाली दोनों लाइन भी क्या होंगी, आपस में पैरेलल हो जाएंगी। तो ये क्या हो जाएगा, सो दिस इज ट्रांजिटिव।
This is transitive relation. अब ट्रांजिटिव हो गया ये, तो हम कह सकते हैं so this relation is equivalence, equivalence relation. क्यों है इक्विवेलेंस? क्योंकि ये रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी है और ट्रांजिटिव भी, और जो रिलेशन ये तीनों को सेटिस्फाई करे तो उस रिलेशन को हम इक्विवेलेंस रिलेशन कह देते हैं। क्लियर हो गया। आगे क्या पूछा है, find the set of all lines related to line y is equal to two x plus four. तो मतलब हमें वो सेट ऑफ लाइन बतानी है जो y is equal to two x plus four से रिलेट करे, और रिलेट भी कैसे, मतलब इस रिलेशन को सेटिस्फाई करे, पैरेलल होनी चाहिए। तो कैसे लिखेंगे, ध्यान से देखो, lines related to y is equal to two x plus four. अब बच्चों यहां पे फोर क्या है, कांस्टेंट है, तो हम इसी को चेंज करके पैरेलल लाइन बना सकते हैं। तो यहां पे क्या आ जाएगी, y is equal to two x plus c, और c क्या है हमारा, कांस्टेंट, आर पैरेलल लाइंस। अब यहां पे c की वैल्यू चेंज करते चले जाओ, one two three five six seven eight nine up to infinity तक, बहुत सारी पैरेलल लाइन हमारी ये इसकी पैरेलल बनती चली जाएंगी। बस ये बनाना था हमें। कोई भी दिक्कत किसी प्रकार की भी लगे तो आप मुझसे जरूर पूछें, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students for watching your channel Nexa Classes.